तो हमारे पास नया poco x6 आ चुका है और यार ये भी 5G है, ये प्रो वेरिएंट नहीं है, ये नॉर्मल वेरिएंट में देखने को मिलेगा और मुझे लगता है इसका प्राइस भी काफी ज्यादा कम रहने वाला है, लेकिन जो इसके स्पेक्स हैं वो बहुत ज्यादा अमेजिंग है। कुछ कुछ चीजों में अपने प्रो से भी बेटर है जो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन क्या आपको ये फोन लेना चाहिए? देखो अभी मेरे को इतना इसका प्राइस नहीं पता है, लेकिन अगर मैं सबसे पहले बॉक्स कंटेंट की बात करूँ, देखो आपको एक चार्जर मिल जाता है सिक्सटी सेवन वॉट का और आपका ए टू सी केबल है और एक केस मिल जाता है। और ये रहा नया poco का x6 और ये दिखने में ना काफी ज्यादा यूनिक सा लग रहा है क्योंकि देख पा रहे हो पूरा व्हाइट कलर है और इसमें ना ग्लिटरी फिनिश है जैसा poco F5 में हमें देखने को मिला था। और मेरे को poco की टीम मेंबर्स ने बताया कि यार ये जो वेरिएंट था ना उनका सबसे ज्यादा बिकने वाला था poco में, इसलिए उन्हें वो फ्लैगशिप वाला फीचर ना जो उनका कलर था वो इसमें भी लेके आए हैं और ये दिखने में मुझे काफी अच्छा लग रहा है, खासकर जो पूरा व्हाइट कलर है ना बहुत ही एक अच्छा इस फोन को लुक दे रहा है। अब जैसे आप सामने देखोगे ना फोन के बेजल्स यार बहुत ज्यादा कम है और फोन जैसा आप देख पा रहे हो पूरा प्लास्टिक बिल्ड है, लेकिन ना काफी अच्छी चीज क्या है जो लाइट वेट है, आपको जरा सा भी हैवी नहीं लगेगा। लेकिन अब कहां ये आगे आता है ना x6 Pro से कि इतना लाइट वेट होने के बावजूद जो इसकी battery है ना वो थोड़ी सी इसमें ज्यादा है, फिफ्टी वन हंड्रेड एम एच आपको इसके अंदर battery साइज देखने को मिलेगा जो कि पिछले साल के X5 से भी बेटर है। और बाकी अगर मैं हैप्टिक्स की बात करूं मुझे वो डिसेंट लगा है। और एक चीज जो x6 Pro में मिसिंग थी इसमें नहीं है वो है three point five M M jack. इसके अंदर आपको जैक भी मिलेगा और I R sensor भी है। और सबसे बढ़िया बात यार इसमें भी आपको इन display फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है जो काफी अच्छा वर्क करता है, प्लस स्टीरियो स्पीकर्स भी है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप प्रो नहीं नॉन वेरिएंट ले रहे हो तो उसमें ज्यादा कॉस्ट कटिंग है, उल्टा कुछ चीजों में ना ये बेटर है, खासकर प्रोटेक्शन में। इस फोन के अंदर आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस देखने को मिलता है जो कि बहुत ज्यादा इसको एक ड्यूरेबल फोन भी बना देता है। अब जैसा मैंने बताया कि बेजल बहुत ज्यादा कम है, लेकिन रेजोल्यूशन का क्या, और भाई इसका जो रेजोल्यूशन है पिछले साल से अपग्रेड हुआ है, फुल एचडी से थोड़ा ज्यादा इसका रेजोल्यूशन निकल के आता है और बहुत ही अच्छा ये पैनल ओवरऑल आपको देखने मिलेगा, बहुत ज्यादा वाइब्रेंट है, क्रिस्प भी है। और सबसे बेस्ट बात ना इसके अंदर भी डॉल्बी विजन का आपको सपोर्ट मिलने वाला है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का ये एमोलेड पैनल ही है। और अगर मैं आउटडोर ब्राइटनेस की बात करूं तो एटीन हंड्रेड निट्स तक ये जा सकता है, तो जैसा प्रो में था वैसे ही सिमिलर आपको display इसमें मिलने वाला है। तो आपको ये नहीं लगेगा कि यार प्रो लिया है तो नॉन वेरिएंट में ऐसा तो नहीं है कि मेरे को display में कटौती है, नहीं ऐसा नहीं है, आपको बहुत ही एक अच्छा पैनल मिलने वाला है। अब कहां पे ये प्रो से पीछे, तो सबसे पहले आता है प्रोसेसर पे। अब इस फोन के अंदर ना आपको सेवन एस जेन टू मिलता है। अब बहुत लोग ना देखो इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं, उनको लगेगा यार सेवन एस जेन टू कहीं सेवन जेन टू की तरह पावरफुल तो नहीं है, तो देखो इसमें वैसा नहीं है, ये एक मिड रेंज चिप है। इसका मैं एंटूटू स्कोर की बात करूं तो छह से साढ़े छह लाख के बीच में आएगा। और डे टू डे performance में तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला। मैंने जितना भी अभी यूज करा है इनिशियल टेस्टिंग में ऐसा नहीं लगेगा आपको यार फोन स्लो है कि लैग कर रहा है, बहुत ही स्मूथ लग रहा है। बट हाँ मेजर चेंज यहाँ पे भी ये आता है ना कि ये जो फोन है एंड्रॉइड थर्टीन पे स्टिल एम आई यू आई के साथ आएगा। प्रो जो है आपको हाइपर ओएस के साथ आता है, लेकिन इसके अंदर जो है आपको एक ओएस पीछे का मिलने वाला है। तो अगर अपडेट्स की बात करें तो जिसमें थ्री प्लस फोर का अपडेट्स मिलेगा ना तो आपको एक ओएस फिर भी जो है प्रो से कम रहने वाला है। लेकिन performance में बोलूंगा ज्यादा डिफरेंस आपको गेमिंग में दिखेगा। और गेमिंग की बात करें तो वहां पे मैंने एसफाल्ट चला के देखा था, डिसेंट परफॉर्म कर रहा है और बीजीएमआई भी मीडियम सेटिंग पे ही चल रहा है इसमें। बस आप एक चीज का ध्यान रखना, कई जगह पे ना लिखा आता है फ्लैगशिप प्रोसेसर क्योंकि वो फोर एन एम पे बेस्ड है। अब देखो ज्यादातर प्रोसेसर ना फोर एन एम और सिक्स एन एम पे ही आ रहे हैं, तो एन एम सोच के ये मत सोचा कि यार ये फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर है, हमेशा स्कोर्स या फिर टेस्टिंग देख लिया करना। जैसे इस प्रोसेसर को लेकर मेरे को भी लग रहा है बहुत ही अच्छे लेवल का होगा, लेकिन एक मिड रेंज चिप है, आप सेवन जेन टू से कंपेयर इसको मत करना। और जैसे मैंने battery का बताया था उसमें भी इंप्रूवमेंट थोड़ी सी है कि फिफ्टी वन हंड्रेड एम है, लेकिन सबसे बड़ा अगर मैं X5 से कंपेयर करूँ तो वहाँ पे एक मेजर बम्प है 33 से 67 वॉट पे अभी आ चुका है और बॉक्स में आपको चार्जर मिल ही रहा है। तो ओवरऑल charging स्पीड भी रहेगी ना, आपको मुझे लगता है 45 मिनट्स के अंदर अंदर ये फुल चार्ज हो जाना चाहिए। अब यहाँ अगर मैं कैमरे की बात करूँ तो यहाँ पे आपको अच्छा खासा अपग्रेड देखने को मिलेगा। 64 प्लस 8 प्लस 2 का ट्रिपल कैमरा सेटअप है और OIS का भी सपोर्ट है। और यहाँ पे मैं इमेज क्वालिटी की बात करूँ डिसेंट इमेज आ जाते हैं क्योंकि यार अभी इतना अच्छा वेदर नहीं है, लेकिन अगर मैं ह्यूमन सब्जेक्ट की बात करूँ तो वहाँ पे इसने अच्छे खासे डिटेल्स लिए हैं और कलर भी जो है ना स्किन टोन जो है काफी अच्छा आ जा रहा है और सेल्फी भी था इसमें डिसेंट इसने परफॉर्म करा है। अब देखो फोन के प्राइस पे आते हैं जो हमें नहीं पता है, अभी हमें poco ने पता नहीं इसका प्राइस क्या रहने वाला है, लेकिन अगर मैं poco x5 को लेकर चलूँ तो वो उन्नीस हज़ार का लॉन्च हुआ था प्लस कुछ ऑफर्स थे। और मेरे को लगता है ये फोन ना अगर 2021 के अराउंड आता है तो काफी ज्यादा एक अच्छा परफॉर्मिंग फोन रहने वाला है, क्योंकि ना ऐसी कोई मेजर कमी नहीं है, हर डिपार्टमेंट में अच्छा खासा परफॉर्म करा है। कुछ चीजों मेरे को लगा कि जैसे जो ओएस था ना वो लेटेस्ट होना चाहिए था, क्योंकि अगर प्रो में आ रहा है तो यार इसमें भी दे सकते थे, लेकिन बाकी अभी मुझे कोई ऐसी मेजर कमी नहीं लगी है। बाकी अगर आपको इसका लॉन्ग टर्म review चाहिए तो यार कमेंट करना, मैं वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब।